अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाती हूँ स्टफ्ड कैप्सिकम। बहुत ही सिंपल रेसिपी, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सबको बहुत पसंद आने वाली रेसिपी। चीज़ी चीज़ी हेल्थी भी है, टेस्टी भी है, चीज़ी भी है और बहुत सारे विटामिन्स भी हैं इसमें। चलिए आप सबको स्टफ्ड कैप्सिकम की रेसिपी किस तरह से बनाते हैं, क्या-क्या डालते हैं, आप सबको बताती हूँ मैं। सबसे पहले मैं एक बाउल ले ली हूँ, इसमें ऐड करते हैं बारीक से चॉप किए हुए ऑनियंस, ग्रेट किया हुआ कैरेट और बारीक से चॉप किए हुए कैप्सिकम एकदम थोड़े से ऐड करी हूँ। फिर बॉयल किया हुआ चिकन को ऐड करी हूँ। फिर मैं ऐड करी हूँ थोड़ा सा साल्ट, थोड़ा सा रेड चिल्ली फ्लेक्स, अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करना साल्ट और red chilli flakes, red chilli powder को। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फिर इसमें ऐड करते हैं पिज़्ज़ा सॉस। आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप रेड चिल्ली सॉस को भी यूज़ कर सकते हो या फिर शेजवान चटनी को भी आप यूज़ कर सकते हो। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी मैं इसको साइड में रख लेती हूँ। आप देख सकते हो अभी मैं कैप्सिकम को ले ली हूँ छोटे वाले, आपके पसंद के हिसाब से आप बड़े या छोटे वाले ले सकते हो। अभी आप वीडियो में जैसा दिखा रही हूँ उसी तरह से इसको कट करना है और अंदर के जो भी सीड्स हैं उस सारे सीड्स को निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें स्टफिंग करना है नहीं, इसलिए हमें अंदर के जो भी सीड्स हैं कैप्सिकम के सारे सीड्स को हटा लेती हूँ। सारे कैप्सिकम को भी इस तरह से क्लीन से निकालना है हमें। मैं सिंपल सा बनाती हूँ, आप चाहे तो आपकी जो भी पसंद है उसी हिसाब से आप वेजिटेबल्स को ऐड कर सकते हो। मैं बॉयल चिकन को ऐड करी हूँ, आप चाहे तो वेजिटेबल्स को भी ऐड कर सकते हो या फिर पनीर को ऐड कर सकते हो। आप देख सकते हो सारे कैप्सिकम को इस तरह से कट कर लेते हैं। अभी इसके अंदर से अच्छे से ऑयल को अप्लाई कर लेते हैं ताकि ये जले ना, स्टफिंग भी अच्छे से कुक हो जाए। आपको चिकन डालना पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो या उसके बदले में आप कोई भी वेजिटेबल, कोई भी पनीर को आप ऐड कर सकते हो। आप देख सकते हो जिस तरह से मैं स्टफ़ करूँ आप उसी तरह से स्टफ़ कर सकते हो या फिर आप चीज़ को भी लेयर बाय लेयर डालकर भी आप स्टफ़ कर सकते हो। सारे कैप्सिकम में इस तरह से अच्छे से भर भर के स्टफिंग कर लेते हैं। मैं तो इसको चीज़ी स्टफ्ड कैप्सिकम बोलती हूँ, आप चाहे तो इसको स्टफ्ड कैप्सिकम पिज़्ज़ा भी बोल सकते हो, क्योंकि पिज़्ज़ा के सारे इंग्रेडिएंट्स तो मैं इसमें डाली हूँ। आप देख सकते हो वीडियो में सारे कैप्सिकम में स्टफ़ कर ली हूँ मैं अच्छे से। आप देख सकते हो अभी इसमें ऊपर से डालते हैं चीज़, ढेर सारा चीज़ डालना ताकि बच्चों को बहुत पसंद आए। चीज़ बच्चों को ही नहीं बड़ों को ही बहुत पसंद आती है। आप देख सकते हो मैं तो भर भर के स्टफिंग करती हूँ चीज़ की।
मैं तो मिक्सड हर्ब्स या फिर पिज़्ज़ा सीजनिंग को ऐड नहीं करी थी स्टफिंग में, क्योंकि मैं जब चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब मैं ऊपर से ऐड करूँगी। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, मुझे बहुत पसंद है। आप चाहे तो स्टफिंग में ही मिक्सड हर्ब्स को ऐड कर सकते हो, या फिर आपके पास नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हो। आप देख सकते हो अभी स्टफिंग अच्छे से कर ली हूँ। ऊपर से जो कैप्सिकम के जो हम डेट कट करे थे उसको हम लिड की तरह क्लोज़ कर लेते हैं। अभी स्टफ्ड कैप्सिकम रेडी हो गया है, अब इसको कुक करते हैं। स्टव ऑन करके कढ़ाई रख ली हूँ। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो गई है। इसमें ऐड करी हूँ थोड़ा सा ऑयल को अप्लाई कर लेते हैं। फिर इसमें रखूँगी जो स्टफिंग किए हुए कैप्सिकम्स को। बहुत ही हेल्थी रेसिपी है, बहुत ही सिंपल रेसिपी है। फाइव मिनट्स से अभी आप देख सकते हो विद इन फाइव मिनट्स में कैप्सिकम्स रेडी हो जाते हैं और चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। आप चाहे तो ओवन में भी आप बेक कर सकते हो। अभी मैं ऊपर से थोड़ा सा ऑयल को अप्लाई कर लेती हूँ कैप्सिकम्स पे। आप चाहे तो बटर को भी अप्लाई कर सकते हो। अभी लिड क्लोज करके इसको सिर्फ और सिर्फ फाइव मिनट्स के लिए पकाना, ज़्यादा नहीं। आप देख सकते हो फाइव मिनट्स हो गया है।
आप देख सकते हो वीडियो में इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। विद इन फाइव मिनट्स में स्टफ्ड कैप्सिकम तो रेडी हो गया है। अब मैं इसको सर्विंग प्लेट में निकाल लूँगी। बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी टेस्टी रेसिपी है ये। बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आने वाली, ज़रूर ट्राई करना मानसून में। आप देख सकते हो वीडियो में मैं इसको इसका लिड ओपन करके दिखाती हूँ। मेल्टेड चीज़ कितना अच्छे से ये चीज़ मेल्ट हो गया है और थोड़ा सा भी ये जला हुआ भी नहीं है, बहुत अच्छे से ये कुक हो गया है, अंदर से हो या बाहर से भी। अभी मैं इसको ऊपर से थोड़ा सा आरिगेनो को स्प्रिंकल कर लेती हूँ। आपके पास नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो, मेरे पास है, मेरे मुझे बहुत पसंद है आरिगेनो को और चिली फ्लेक्स को मेल्टेड चीज़ में डालकर खाना। आप देख सकते हो सारे कैप्सिकम में चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गई है। गर्मा गर्म इसको सर्व करना। बहुत ही हेल्थी टेस्टी स्टफ्ड कैप्सिकम आप सबको पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना।
सिंपल और इजी रेसिपीज़ के लिए फॉलो कीजिए AUK Has Vlogs. Thanks for watching.